दोस्तों, क्या आपका मोबाइल बहुत ही स्लो चार्ज होता है? जब भी आप अपने मोबाइल को चार्जिंग में लगाते हैं तो तीन से चार घंटे लग जाते हैं फुल चार्ज होने में। तो इस video के अंदर दोस्तों मैं आपको कोई भी setting नहीं बताऊंगा, सिर्फ एक ट्रिक बताऊंगा। एक ट्रिक को दोस्तों जैसे ही आप अपने मोबाइल में लगा देते हैं, उसके बाद जब भी दोस्तों आप अपने मोबाइल को चार्ज में लगाएंगे ना, आपका मोबाइल फ़ोन दोस्तों दो गुना तेजी से चार्ज होगा। देख करके आप चौंक जाएंगे। कोई भी setting आपको अपने मोबाइल में नहीं करना है, बस एक ट्रिक को लगाना है, जो ट्रिक इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। चाहे दोस्तों आपके पास कोई भी फ़ोन हो, कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, कितने भी रुपए का फ़ोन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। इस ट्रिक से दोस्तों आप किसी भी फ़ोन को आसानी से फास्ट चार्ज कर सकते हैं। तो कौन सा ट्रिक है जानना चाहते हैं तो इस video को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस video को देखते रहो। तो आइए दोस्तों मैं आपको उस हिडन ट्रिक के बारे में बता देता हूं जिसे बस आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है और तुरंत आपके फ़ोन के अंदर Fast Charging Enable हो जाएगा। तुरंत दोस्तों आप अपने मोबाइल को चार्ज में लगाएंगे ना तो दो गुना तीन गुना तेजी से आपका मोबाइल फ़ोन चार्ज होना शुरू हो जाएगा। इसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन में कोई भी setting नहीं करना है, बस video को एंड तक देखना है। जो ट्रिक बताऊंगा उसे बस आपको अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, ठीक है। तो सबसे पहला काम करना है अपने मोबाइल को ना चार्जिंग से कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए, हम अपने मोबाइल को जो है चार्जिंग से कनेक्ट कर लेते हैं कुछ इस प्रकार से। चार्जिंग से कनेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आपको उस ट्रिक को अपने मोबाइल के अंदर अप्लाई करना है, ठीक है। तो कौन सा ट्रिक है ध्यान से देखना, video को थोड़ा सा भी स्किप मत करना। अगर कोई भी पॉइंट अगर आप मिस कर जाएंगे तो समझ लीजिए दोस्तों आपका मोबाइल फ़ोन फास्ट चार्ज नहीं होगा, ठीक है। तो सभी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल में ना ये एक छोटा सा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। अब ये जो ऐप है दोस्तों आप इसे नॉर्मल ऐप मत समझना, ये एक वीआईपी ऐप है जिससे दोस्तों 101% गारंटी है आपका मोबाइल फ़ोन दो गुना तीन गुना तेजी से फास्ट चार्ज होगा, ठीक है। तो इसे सबसे पहले आपको डाउनलोड करना होगा। कैसे आप डाउनलोड करेंगे वो सब मैं आपको इसी video के अंदर बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको प्रूफ दिखाता हूं कैसे आप इसे फास्ट चार्ज करेंगे, ठीक है। तो इसे आपको जो है ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। आपके फ़ोन के बैटरी का जो पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन होता है वो सब दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा, सबसे ऊपर देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज और उसके नीचे दिया हुआ है डिटेक्ट। तो आपको इसी डिटेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ये चार्जिंग डिटेक्ट करेगा और दोस्तों इस समय आप देख सकते हैं हमारा जो फ़ोन है फास्ट एंड जनरल चार्ज हो रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि दोस्तों हमारे फ़ोन के अंदर अभी कुछ चीज़ें जो है प्रॉब्लम में है, मतलब जो चीज़ें हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं एरर आ रहा है, ये सब चीज़ों को आपको फिक्स करना होगा। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे ये सब चीज़ें फिक्स हो गई हैं, तो इसके आगे आपको यहाँ पर ग्रीन टिक देखने को मिल रहा है। तो इसी तरह से दोस्तों आपको इन सबको फिक्स करना है ताकि आपका जो मोबाइल फ़ोन है ये कई गुना तेज़ी से जो है फास्ट चार्ज हो, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, वन बाय वन करके एक एक के ऊपर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो बोला गया है उसे आपको यहाँ से बंद कर देना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद बैक आएंगे तो ये यहाँ पर जो है फिक्स हो जाएगा, ग्रीन टिक आपको देखने को मिल जाएगा। इसी प्रकार से इसे भी दोस्तों आपको कर लेना है, इसे यहाँ से अभी बंद कर देना है कुछ टाइम के लिए। उसके बाद चार्जिंग के बाद आप चाहिए तो ऑन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लास्ट दिया है डिटेक्ट ब्राइटनेस, तो आपको डिटेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आ जाना है ब्राइटनेस वाले ऑप्शन में, ठीक है, ब्राइटनेस लेवल में यहाँ पर आपको ऑटो ब्राइटनेस को ऑन कर देना है, ठीक है। अभी इसे थोड़ा सा मैं ब्राइटनेस कम रखता हूँ, इसे आपको ऑन करना है। उसके बाद आपको बैक चले जाना है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो पूरा का पूरा ये ग्रीन हो गया है और ऊपर आप देखेंगे तो Fast Charging मोड आपके फ़ोन के अंदर इनेबल भी हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर एक दिया हुआ है चार्जिंग मोड, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है एक ऐड देखना पड़ेगा वीआईपी ट्रायल लेने के लिए, ठीक है। तो चलिए हम एक ऐड देख लेते हैं, जिसके बाद दोस्तों इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो ऊपर Fast Charging लिखा हुआ आ रहा है, आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपके मोबाइल में Fast Charging Enable हो गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो ब्राइटनेस को ऑटोमेटिक मैनेज कर रहा है और आपके यहाँ पर देख लीजिए एक भी मिनट नहीं हुआ हमारा फ़ोन जो है कितना 50% तक यहाँ पर चार्ज हो चुका है, यानी कि 47 के आसपास आई थिंक था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ही सेकंड में 30% इसने चार्ज कर दिया, देख रहे हो। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप किसी भी मोबाइल के अंदर Fast Charging को Enable कर सकते हैं, जैसा कि हमने यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने मोबाइल के अंदर Fast Charging को Enable कर दिया है। अब ये दोस्तों ब्राइटनेस को इसलिए कम कर रहा है बार बार ताकि दोस्तों आपका मोबाइल फ़ोन तेज़ी से चार्ज हो सके, ठीक है। तो यहाँ पर अभी मैं इसे जो है चार्ज से डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। अभी मैंने आपको यहाँ पर ट्रिक लाइव दिखा दिया कैसे दोस्तों आपको इसे अपने मोबाइल में अप्लाई करना है, कैसे दोस्तों आपको अपने फ़ोन को फास्ट चार्ज करना है, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप इस ऐप को डाउनलोड करेंगे, क्योंकि इस ऐप को डाउनलोड करेंगे तभी तो आप अपने मोबाइल को फास्ट चार्ज कर पाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। मैं बिल्कुल सेफ एप्लीकेशन के बारे में बताता हूं दोस्तों, जो आपको प्ले स्टोर पर मिल जाता है, ठीक है। तो बस प्ले स्टोर ओपन करेंगे, यहाँ पर आप Fast Charging लिखेंगे ना तो यहीं पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है। ऊपर की ये जो ऐड है इनको छोड़कर दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पर Fast Charging वाला ऐप मिल जाता है जिसका नाम चार्जिंग मास्टर है। रेटिंग दोस्तों आप देख सकते हैं 4.5 का है। 1 मिलियन से ज़्यादा लोग इसे अपने मोबाइल में इस्तेमाल भी करते हैं ताकि फ़ोन फास्ट चार्ज हो सके, समझ रहे हो। तो इसे ही दोस्तों आपको इंस्टॉल कर लेना है प्ले स्टोर से। उसके बाद जो जो सेटिंग, जो जो ट्रिक मैंने बताया है उसे बस आपको अप्लाई कर लेना है, ठीक है। आपको एक्स्ट्रा कोई भी सेटिंग अपने मोबाइल में करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इसी से दोस्तों आपका मोबाइल फ़ोन दो गुना तीन गुना तेज़ी से फास्ट चार्ज होगा। तो अगर आपको यह video पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.